Hello students, welcome to PhyCheMa Classes in collaboration with City Model College. अभी तक हम लोग क्लास ट्वेल्थ में चैप्टर फिफ्थ CURRENT ELECTRICITY को स्टडी कर रहे थे, जिसमें हम लोगों ने लास्ट टर्म पे कुछ NUMERICALS किए थे और आज उसी सीरीज में कुछ और NUMERICALS करेंगे। ओके, तो सबसे पहले हम देखते हैं फर्स्ट न्यूमेरिकल हमारे सामने है। An electric bulb is marked 100 watt 200 volt. Calculate electrical resistance of its filament. तो जब बल्ब में मार्किंग की हुई है 100 वाट 200 वोल्ट, तो यहाँ पर जो 100 वाट है वो तो इसकी पावर है और जो वोल्टेज इसके लिए, अ, डिसाइड है वो है 200 वोल्ट। तो ये जो मार्किंग, इस मार्किंग का मतलब ये है कि if you apply a 200 voltage then this bulb will consume 100 watt energy per second और 100 जूल एनर्जी पर सेकेंड। तो this power is only happens when you apply 200 volt. हमसे उसने इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस पूछा है, तो इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस जो है वो उसकी स्पेसिफिक क्वालिटी है। आपकी किसी गिवन बल्ब का जो रेजिस्टेंस होता है वो फिक्स होता है और उसी फिक्स रेजिस्टेंस के को कंसीडर करते हुए ही आपने वोल्टेज 200 वोल्ट और फिर उसके पावर को यहाँ पर डिसाइड किया गया कि वो 100 वाट है। तो इसलिए एक फॉर्मूला अप्लाई करते हैं हम लोग, P is equal to V square by R का। तो यहाँ पर P आपका गिवन है दैट इज 100 वाट, V आपका पोटेंशियल गिवन है दैट इज 200 and here it is square upon resistance उसका फाइंड आउट करना है। Then from this equation R will be 200 square upon 100। अब इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे तो ये आपका हो जाएगा 200 into 200 upon 100। सो 100 से 100 आप कैंसिल कर देंगे तो this will become 400 ohm. So resistance of the given bulb is 400 ohm. Now next part is if 5 such bulbs are connected in series to a 200 volt supply, how much current will flow through them? अब यहाँ पर आपके 5 बल्ब हैं, इस तरह से सपोज 1 बल्ब, 2 बल्ब, आपका 3 बल्ब और आपका 4 बल्ब और 5 बल्ब। इन 5 बल्ब्स को हमने 200 वोल्ट की सप्लाई से यहाँ पर कनेक्ट कर दिया।
तो जो वोल्टेज अप्लाई है दैट इज़ 200 और यहाँ फाइव बल्ब्स हैं सेम काइंड ऑफ़ बल्ब्स हैं तो जो सबका रेजिस्टेंस होगा, सबका रेजिस्टेंस यहाँ पर 400 ओम होगा। तो इस तरह से आपके जो टोटल रेजिस्टेंस हो जाएगा आपके सर्किट का इन फाइव बल्ब की वजह से, जो कि आपके सीरीज़ कॉम्बिनेशन में है तो नेट रेजिस्टेंस हो जाएगा 400 ohm plus 400 ohm plus 400 ohm, क्योंकि सीरीज़ में है और सीरीज़ कॉम्बिनेशन में नेट रेजिस्टेंस इंडिविजुअल रेजिस्टेंस के सम के इक्वल होता है, इसलिए आपके सारे रेजिस्टेंस यहाँ पर ऐड हो जाएँगे because of R is equal to R one plus R two plus R three plus R four being in a series combination क्योंकि उसने सीरीज़ में लगाया। तो नेट रेजिस्टेंस यहाँ पर हो जाएगा आपका 2000 ओम। अप्लाइड वोल्टेज आपका 200 है 200 वोल्ट। तो करंट कितनी होगी? That will be you you can get from formula V is equal to I R. So I is equal to V upon R. यहाँ V आपका 200 है और R आपका 2000 ओम है। तो इस तरह से आपका जो करंट आएगा that will be 0.1 ampere. So this is the second part of your answer. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका calculate the equivalent resistance between points A and B. तो ये आपके दो पॉइंट्स ए एंड बी है जिनके अक्रॉस आपको इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस या टोटल रेजिस्टेंस निकालना है इन द गिवन फिगर. तो जब कभी भी हमें किन्हीं दो पॉइंट्स के बीच का रेजिस्टेंस निकालना होता है तो हम क्या करते हैं, उन दो पॉइंट्स को बैटरी से कनेक्ट कर देते हैं। तो इस तरह हमने बैटरी से कनेक्ट कर दिया और फिर करंट को फ्लो करते हैं। तो जैसे यहाँ से करंट सपोज आई फ्लो होगी, उस करंट फ्लो करने का रीज़न ये है कि हम उससे ये देखते हैं कि कौन से रेजिस्टेंसेज हमारे सीरीज में और कौन से आपके पैरेलल में। तो जब ये करंट फ्लो होगी तो आप पाएँगे कि इस टू ओम में करंट आई जाएगी, उसके बाद यहाँ से कुछ करंट डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी, कुछ यहाँ पर चली जाएगी और कुछ यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी। ऐसे ही जो करंट यहाँ पर पहुँचेगी उसका कुछ पोर्शन आगे चला जाएगा और कुछ पोर्शन यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, और ये जो करंट आगे जाएगी इसका भी कुछ पोर्शन आगे चला जाएगा और कुछ पोर्शन यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। अब देखिए जब ये आगे जाने वाली बात हमने कही है तो क्या वास्तव में ये करंट आगे जाएगी? क्योंकि आगे के जो आपका ये रेजिस्टेंस है ये तो ओपन सर्किट है। ओपन इसलिए क्योंकि ये पर कहीं पर जाकर मिल नहीं रहा है और करंट हमेशा क्लोज सर्किट में मिलती है। कहने का मतलब जो करंट जा रही है वो कहीं ना कहीं से आपके बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल में वापस भी आनी चाहिए। तो ये वाली जो आपकी करंट है जो मैंने अभी आपको शो किया हुआ है, ये जो करंट है, ये ये करंट पॉसिबल नहीं है क्योंकि आपका ये एंड ओपन है और यहाँ पर जाने वाली करंट को आगे जाने का कोई रास्ता नहीं है। तो इस तरह से जो ये रेजिस्टेंस हो गया, ये रेजिस्टेंस सर्किट में यूजलेस है, इसका कोई यूज नहीं। इसी तरह से जो करंट ये आ रही है, यहाँ पर आने के बाद कुछ करंट को इधर जाना चाहिए, कुछ करंट को इधर जाना चाहिए, लेकिन ये वाली करंट पॉसिबल नहीं है क्योंकि यहाँ पर जो करंट जाएगी उसको आगे जाने का कोई रास्ता या वे नहीं है। तो this resistance is also useless. तो हम इन दोनों रेजिस्टेंस को यहाँ से रिमूव कर देंगे और फिर से दोबारा इस फिगर को चेक करेंगे और हमारा फिगर कैसा बनता है उसके हिसाब से रेजिस्टेंसेस को हम सॉल्व करेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, ये पॉइंट ए हुआ, यहाँ से हमने ये रेजिस्टेंस टू ओम बनाया, या ऐसा करते हैं, इसको बनाने में टाइम लगेगा, आप इसी को देख लें कि ये टू ओम रेजिस्टेंस हमारे किसी काम के नहीं, इनको आप ओमिट कर सकते हैं, दे आर यूजलेस. ये ठीक वैसे ही है जैसे कि हमारे शरीर के किसी पोर्शन में, किसी लिम्स में कोई करंट जाना या ब्लड जाना बंद हो जाए तो वो लिम्ब आपका बेकार हो जाता है, उसको काट के निकालना पड़ता है, वो यूजलेस होता है। ऐसे ही इस सर्किट में भी ये जो दो रेजिस्टेंसेज है इनका कोई यूज नहीं है, इनको आप इग्नोर कर सकते हैं। अब आप देखेंगे कि करंट जो जा रही है वो कई सारे जंक्शन मिल रहे हैं और वहां पर आपकी करंट डिस्ट्रीब्यूट हो रही है। तो यदि यहाँ से स्टार्ट करना शुरू करेंगे तो कंफ्यूजन होगी, तो हम इस तरफ से स्टार्ट करते हैं जहां से हमको आइडेंटिफाई करना आसान होगा कि जो रेजिस्टेंस है वो सीरीज में है या पैरेलल कॉम्बिनेशन में है। तो आप पाएंगे आपका टू ओम रेजिस्टेंस, जो करंट टू ओम में जाएगी वही इस आगे वाले टू ओम में जाएगी, वही करंट फिर आपके फोर ओम में जाएगी, वही करंट आपके टू ओम में जाएगी, फिर वही करंट टू ओम में जाएगी, फिर जब यहाँ पर पहुंचेगी तो यहाँ पर उसके सामने ऑप्शन है कि वो डिस्ट्रीब्यूट हो सकती है। तो इस तरह से हमने रेजिस्टेंसेज वो वाले आइडेंटिफाई कर लिए जिनमें करंट सेम वेरी कर रही है और कोई चेंज नहीं कर रहा है, और वो आपके ये रेजिस्टेंसेज हो गए। इन रेजिस्टेंसेज में करंट यहाँ से इंटर कर रही है और सब में वही करंट होते हुए आपके वापस आ रही है। तो जब रेजिस्टेंसेज में करंट सेम होती है और उसमें कोई डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होता तो वो सारे के सारे रेजिस्टेंसेज आपके सीरीज कॉम्बिनेशन में माने जाते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर जो भी रेजिस्टेंस आपके हैं, ये वाला टू ओम हो गया, ये टू ओम हो गया, ये फोर ओम हो गया, ये टू ओम हो गया और ये टू ओम हो गया, ये सारे के सारे आपके सीरीज कॉम्बिनेशन में हैं। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि resistances, resistances two ohm, two ohm, four ohm, then two ohm and then two ohm are in series combination, series combination.
तो इनका नेट रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा? आर डैश सपोज़ कर दिया, वो सारे रेजिस्टेंसेस का सम हो जाएगा because they are in series combination. तो आप इन सबको सम कर सकते हैं इस तरह से। तो आपका two two four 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 eight eight two आपका टेन और टेन टू ट्वेल्व, तो ये आपका ट्वेल्व ओम रेजिस्टेंस हो गया। तो ट्वेल्व ओम रेजिस्टेंस का मतलब क्या हो गया कि आप अब ये जितना आपका सर्किट है, इधर वाला पोर्शन जो है, इस पोर्शन का यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो रेजिस्टेंस हो गया वो आपका ट्वेल्व ओम हो गया। तो आप इस पोर्शन की जगह अब आप सारे रेजिस्टेंसेस को हटा करके आप केवल ट्वेल्व ओम का रेजिस्टेंस लगा सकते हैं। तो अब आपका फिगर क्या बन जाएगा, हम यहाँ से ये सिक्स ओम हो गया और यहाँ से फिर से ये टू ओम हो गया और ये वापस बी पॉइंट आ गया। तो ये तो हमने ये वाला रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस और ये रेजिस्टेंस बना लिया। फिर इसके बाद ये टू ओम के दो रेजिस्टेंस एक साथ लगे हुए हैं, तो ये आपके दो ओम के और फिर ये टू ओम के रेजिस्टेंस साथ में हो गए। इसी तरह नीचे भी यहाँ भी आपके टू ओम के दो रेजिस्टेंसेस हैं, तो ये आपके टू ओम के और फिर टू ओम के रेजिस्टेंस हो गए। अब आप इस पॉइंट पर आ गए, यहाँ पर इस जगह पर आ गए। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, इसके बाद वाला जितना भी रेजिस्टेंस था वो आपका कितना हो गया था, ट्वेल्व ओम हो गया था। तो इसके बाद वाला रेजिस्टेंस और बीच में देखिए ये इन दोनों पॉइंट्स के बीच में एक सिक्स ओम का रेजिस्टेंस यहाँ पर दिया हुआ है, तो ये सिक्स ओम का रेजिस्टेंस और बना दें यहाँ पर। तो इस तरह से ये सिक्स ओम का रेजिस्टेंस बना दिया और इसके बाद वाला जो टोटल था वो आपका हो गया ट्वेल्व ओम। तो इस तरह से ये ट्वेल्व ओम आपका बन गया। अब आप देखेंगे तो ये सिक्स ओम और ये ट्वेल्व ओम आपके पैरेलल कॉम्बिनेशन में आपको दिखाई दे रहे हैं। ये सिक्स ओम और ये ट्वेल्व ओम दोनों के आइदर साइड एक साथ आपके जुड़े हुए हैं। तो ये सिक्स ओम और ट्वेल्व ओम आपके पैरेलल कॉम्बिनेशन में। तो फिर हम लिख देंगे six ohm and twelve ohm are in parallel combination. तो इनका रिजल्टेंट क्या हो जाएगा, suppose R double dash is equal to one upon six plus one upon twelve and इसका आप एलसीएम लेंगे तो आप इधर भी टू से मल्टीप्लाई करिए तो ये टू बाई सिक्स वो टू बाई ट्वेल्व हो जाएगा एलसीएम सेंड करने के लिए। तो ये आपका हो गया थ्री बाई ट्वेल्व या R double dash is equal to हो गया फोर। यानी ये जो आपका रेजिस्टेंस आया, ये जो आपका पूरा रेजिस्टेंस हो गया, ये आपका कितना बन गया, ये फोर ओम बन गया, क्योंकि आपका सिक्स ओम और ट्वेल्व ओम आपका पैरेलल था जो कि फोर ओम हो गया। तो नेक्स्ट पार्ट पार्ट क्या करेंगे, इन दोनों की जगह पर हम फोर ओम रेजिस्टेंस बना देंगे। तो आपका जो नेक्स्ट फिगर बनेगा वो इस तरह से बन जाएगा।
ये तो आपका ए हो गया, ये आपका टू हो गया, फिर आप इस पॉइंट पर पहुँचे, इस पॉइंट से एक आपका ये सिक्स हो गया, इधर वापस जाएँ तो ये आपका टू बन गया और ये आपका बी पॉइंट हो गया। फिर इसके आगे जाइए तो ये दो दो के दो मिल रहे हैं आपको, तो ये टू और टू, फिर यहाँ पर इस तरह भी नीचे भी आपके दो दो के दो ओम है, टू ओम के, two ohm and two ohm and two ohm. अब यहाँ पर देखिए ये टोटल कितना बन गया, ये आपका फोर ओम बन गया। तो इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक के बीच में अब हम आप क्या करेंगे, सिक्स और ट्वेल्व के दो रेजिस्टेंस जिनका नेट रेजिस्टेंस फोर आता उसको हम फोर ओम यहाँ पर लगा देंगे। अब आप फिर से आप देखिए तो जो करंट यहाँ से जाएगी वही करंट यहाँ पर जाएगी, वही यहाँ पर जाएगी, वही यहाँ पर जाएगी, वही यहाँ पर जाएगी, वही वापस आ जाएगी। यानी फिर से ये सारे जो रेजिस्टेंसेज हैं ये सारे रेजिस्टेंस आपके सीरीज कॉम्बिनेशन में हो गए। तो जब ये सीरीज कॉम्बिनेशन में हो गए तो फिर से आप कह सकेंगे कि ये टू ओम, ये वाला टू ओम, ये वाला two ohm and four ohm, फिर two ohm and two ohm, ये दोनों टू ओम, ये आर इन सीरीज कॉम्बिनेशन. तो नेट रेजिस्टेंस यहाँ कितना हो जाएगा, इन सारे रेजिस्टेंसेस का सम हो जाएगा। तो two ohm plus two ohm plus four ohm plus two ohm plus two ohm and it will become nine. Now two two four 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 eight eight two ten ten और टू ट्वेल्व। तो ये आपका जितना भी हमने इन सर्किल किया हुआ है ये नेट रेजिस्टेंस हो गया आपका ट्वेल्व ओम। अब रिमेनिंग पार्ट को सॉल्व करेंगे तो हम इसको साइड में इरेज कर देते हैं, तो फिर नेक्स्ट बनाते हैं। यस, अब रिमेनिंग पोर्शन को हम यहाँ पर बनाएंगे तो आपका इस फिगर को हम यहाँ पर बना रहे हैं, फिगर को दोबारा यहाँ पर बनाते हैं। तो आप देखिए पहले ए है तो इस तरह से हमने ए पर बना लिया, ए के बाद फिर टू ओम है तो टू ओम हो गया इस तरह से। फिर टू ओम के बाद जो जंक्शन आ रहा है उस जंक्शन पे एक सिक्स ओम का है और जो आपने ये निकाला है ये ट्वेल्व ओम का है। तो इस तरह से एक तो ये आपका सिक्स ओम का है और उसी के पैरेलल में जो पूरा आपका ये जा रहा है ये पूरा पैरेलल में है सिक्स ओम के, तो आपने सिक्स ओम के पैरेलल में एक लगा दिया ट्वेल्व ओम का, जो आपका ये रिजल्ट निकाला है आपने ट्वेल्व ओम। और फिर इस तरह से ये जंक्शन आ गया, ये वाला पॉइंट, तो ये पॉइंट इस जगह पर आ गया। उसके बाद आपका टू ओम का है, देन बी पॉइंट है, तो इसके बाद यहाँ से आपका टू ओम का है और फिर आपका बी पॉइंट है। तो इस तरह से ये फाइनल आपका बन गया। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जब आप देखेंगे तो आप पाएंगे कि आपका सिक्स ओम और ट्वेल्व ओम अब ये पैरेलल है, क्योंकि इस जंक्शन पे दोनों रेजिस्टेंसेस के एक साइड जुड़ा हुआ है और इस जंक्शन पे दोनों रेजिस्टेंसेस के एक साइड जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर आप कह सकते हैं कि six ohm and twelve ohm are in parallel. जब पैरेलल है तो नेट रेजिस्टेंस इस पोर्शन का कितना हो गया, इसको यदि हम इसको अंडरलाइन कर रहे हैं इस समझने के लिए, तो ये जो पोर्शन हो गया इतना, ये सिक्स और ट्वेल्व आपके पैरेलल हो गए, तो इनका नेट रेजिस्टेंस निकालें तो one upon R triple dash is equal to one upon six plus one upon twelve, ठीक पीछे की तरह था, तो यहाँ भी आर ट्रिपल डैश कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा। तो ये वैल्यू आपकी आ गई फोर ओम। तो अब इस रिमेनिंग पोर्शन को फिर से सॉल्व करते हैं, तो ये नीचे का पोर्शन रब करते हैं। तो अब हम इस रिमेनिंग पोर्शन को बनाते हैं तो क्या हो जाएगा, ये आपका ए पॉइंट हो गया, ये पॉइंट ए हो गया, उसके बाद आपका टू ओम हो गया, और ये जो पूरा का पूरा पोर्शन है ये आपका फोर ओम हो गया। तो यहाँ पर हमने फोर ओम लगा दिया। फिर फोर ओम से क्या स्टार्ट हो रहा है, टू ओम स्टार्ट हो रहा है, तो फिर आपका टू ओम स्टार्ट हुआ और टू ओम का बाद आपका बी टर्मिनल आ गया इस तरह से। तो अब आप यहाँ पर देखेंगे कि आपको जो करंट है वो जो ए से टू में जाएगी वही फोर में जाएगी और वही टू में जाकर वापस आ जाएगी। तो यहाँ पर आप देखिए टू ओम, फोर ओम और टू ओम आपका सीरीज कॉम्बिनेशन में आए। तो नेट रेजिस्टेंस फाइनली क्या आ गया आपका, नेट रेजिस्टेंस सीरीज कॉम्बिनेशन में है तो ये सब सिंपली ऐड हो जाएँगे। तो two plus four plus two यानी एट ओम आपका आंसर आ गया आपके इस गिवन सिस्टम के इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस का बिटवीन ए एंड बी। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को कर लिया हम लोगों ने। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन इस तरह से है, calculate the current in three ohm resistance. Three ohm resistance कहाँ है, ये है आप। तो थ्री ओम रेजिस्टेंस में करंट निकालनी है and the power dissipated in the entire given circuit. पूरे सर्किट में पावर कितनी खर्च हुई है, यानी ये कह सकते हैं कि आपकी बैटरी ने कितनी पावर खर्च की। तो पहले हम देखते हैं थ्री ओम में, थ्री ओम जो रेजिस्टेंस है इसमें हमको करंट निकालनी है। तो देखिए किसी भी सर्किट के अक्रॉस आप करंट तभी निकाल सकते हैं जब उसके अक्रॉस आपको पोटेंशियल पता हो, यानी इसके अक्रॉस पोटेंशियल पता हो तो I is equal to V by R करके V की वैल्यू आपको पता हो गई और थ्री ओम दिया हुआ है आप रख देंगे तो आपको करंट इस सर्किट में आने वाला निकल जाएगा। तो अब एक प्रॉब्लम यह है कि हमको पॉइंट इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट के बीच का हमको पोटेंशियल पता करना है। तो देखिए क्या है, तो पहले इस सर्किट को सिंप्लीफाई करने की कोशिश करते हैं। तो आप देखिए यहाँ से करंट कोई जा रही है तो इस जंक्शन में जाके कुछ करंट इधर जा रही है और कुछ करंट इस तरफ की ओर आ रही है। तो अब ये करंट जब जाएगी तो इस पॉइंट पर जाएगी और जैसे ही इस पॉइंट पर जाएगी कुछ करंट यहाँ पर चली जाएगी और कुछ करंट यहाँ पर चली जाएगी। तो आप देखेंगे ये जो पोर्शन है आपके वायर का और ये जो पोर्शन है वायर का, ये एक ही पॉइंट से स्टार्ट हो रहा है। तो जब एक ही पॉइंट से स्टार्ट हो रहे हैं तो इस पॉइंट को चाहे आप यहाँ पर रखें और चाहे पर इस पॉइंट को यहाँ पर भी ले आए, क्योंकि बीच में सिर्फ कंडक्टिंग वायर है तो इस पॉइंट को आप यहाँ पर ला सकते हैं। यदि हम फिगर इसका बनाना चाहें दोबारा से तो ये फिगर कुछ इस तरह से बनेगा। ये ए पॉइंट हो गया, और इस ए पॉइंट से ही आपका ये पॉइंट है, उसी पॉइंट से आपका थ्री ओम और एट ओम है। तो हमने क्या किया, यहीं से आपने देख लिया, इस पॉइंट से हमने थ्री ओम बना लिया, इस तरह से ये थ्री ओम हो गया, और इसी पॉइंट से आपने बना लिया एट ओम, क्योंकि आपका बीच में जब कंडक्टिंग वायर लगा होता है तो कंडक्टिंग वायर का कोई मतलब नहीं है, आप उन दो सारे पॉइंट्स को एक ही जगह पर कंसीडर कर सकते हैं। तो इस तरह से आपने ए पॉइंट से ही एट ओम को भी आपने बना दिया। कुछ अननेसेसरी की जो ड्राइंग है उसको हम यहाँ पर रब कर दें। यस, तो अब देखिए ये ए पॉइंट जो था वो हमने यहाँ पर लिया हुआ है ए पॉइंट, और ए पॉइंट से थ्री ओम है तो ए पॉइंट से देखिए ये थ्री ओम गया है। फिर ए पॉइंट से ही आपका एट ओम आया, इस कंडक्टर का कोई मीनिंग नहीं है, इसीलिए एट ए पॉइंट से ही एट ओम आ गया। फिर आप देखिए थ्री ओम का जो सेकंड एंड है वो बी से जुड़ा हुआ है, तो थ्री आपका जो सेकंड एंड है वो आपका बी से ऐड हो गया। अब बी पॉइंट से ही आपका ये फोर ओम जुड़ा हुआ है, क्योंकि ये कंडक्टर है, इस कंडक्टर का कोई मीनिंग नहीं है, इसका मतलब ये पॉइंट आपका जो है, ये पॉइंट ये आप यहाँ पर ला सकते हो, क्योंकि कंडक्टर वायर को आप हटा सकते हैं और सारे पॉइंट्स को एक साथ कर सकते हो यदि बीच में कोई रेजिस्टेंस नहीं है। तो यहाँ पर इस पॉइंट को आप बी पर ही लिख सकते हो। तो जब बी पर ही लिखेंगे तो बी पॉइंट से ही आपका फोर ओम स्टार्ट हो रहा है, तो बी पॉइंट से ही आपका इस तरह से फोर ओम स्टार्ट हो रहा है। फिर हम देखेंगे जो फोर ओम स्टार्ट हुआ है वो फोर ओम और एट ओम आपस में पॉइंट मिल रहे हैं, तो इस जगह पर फोर ओम और एट ओम यहाँ पर मिल गए। तो ये पॉइंट जो आपका था वो इस जगह पर हमने बना लिया। इसी तरह से ए पॉइंट से ही आपका टू ओम भी जा रहा है, जैसे ऊपर एट ओम और थ्री ओम जा रहे हैं, ऐसे नीचे टू ओम और सिक्स ओम भी जा रहे हैं। तो इसी तरह से यहाँ पर भी हम कर लेंगे कि यहाँ पर इस तरह से टू ओम भी जा रहा है और इसी तरह से यहाँ पर एक सिक्स ओम भी जा रहा है, और सिक्स ओम का जो सेकेंड एंड है वो बी पॉइंट से कनेक्ट है, तो सेकेंड एंड बी पॉइंट से कनेक्ट कर दिया। फिर जो टू ओम जा रहा है वो इस पॉइंट को टच कर रहा है और वहीं से आपका सिक्स ओम टच कर रहा है जो कि बी पॉइंट पर मिल रहा है। तो ये आपका इस तरह से आप कर सकते हैं, इसको मिला दिया और यहीं से आपने बी पॉइंट को मिला दिया जिस पे सिक्स ओम बना हुआ है, इस तरह से यहाँ मिला दिया। तो ये जो सिक्स ओम है ये हमने यहाँ पर बना दिया और जो ये टू ओम है वो यहाँ पर बना दिया। तो इस तरह से हमारा फिगर कुछ बन के आ गया। अब यहाँ फिगर में फ़ायदा ये हो रहा है कि हम चीज़ों को देख पा रहे हैं कि कौन सा हमारा सीरीज़ में और कौन सा हमारा पैरेलल है, इसीलिए इस फिगर को हमने इस तरह से ट्रांसफॉर्म किया है। और ए पॉइंट आपका यहाँ पर बैटरी से कनेक्ट है और इस तरह से बी पॉइंट पर कनेक्ट कर दिया है। तो बैटरी आपकी 1.8 वोल्ट है और इसका खुद का रेजिस्टेंस भी है सर्किट का, वो है आपका टू बाई थ्री ओम। अब ये हमारा सर्किट हो गया। अब हमसे कह रहा है कि थ्री ओम रेजिस्टेंस में करंट बताइए, यानी थ्री ओम पर यदि हमें करंट बतानी है तो हमको यहाँ का पोटेंशियल पता होना जरूरी है। तो अब आप देखिए, जो ए और बी के बीच का पोटेंशियल होगा, वही आपके थ्री ओम के बीच का भी पोटेंशियल होगा, ठीक है? यहाँ पे यदि रेजिस्टेंस ये नहीं होता, स्मॉल are नहीं होता, तो जो बैटरी का पोटेंशियल 1.8 है, वही पोटेंशियल आपका ए और बी के अक्रॉस हो जाता, क्योंकि अभी, अब इस केस में क्या होगा, जब करंट फ्लो होगी तो आपका कुछ एनर्जी या कुछ पोटेंशियल इस इंटरनल रेजिस्टेंस आर में भी ड्रॉप हो जाएगा 1.8 वोल्टेज का। तो रिमेनिंग वोल्टेज जो होगा वही आपका ए और बी के बीच में अप्लाई होगा, और वो यहाँ कितना ड्रॉप होगा वो हमको पता नहीं होगा जब तक कि हमें टोटल करंट I यहाँ से कितनी फ्लो हो रही है वो मालूम हो। तो इसलिए यदि हम यहाँ पर वोल्टेज निकालना चाहते हैं तो पहले तो पता करना पड़ेगा कि टोटल करंट कितनी जा रही है। जब टोटल करंट पता हो जाएगी तो हम पता कर लेंगे इंटरनल रेजिस्टेंस में कितना वोल्टेज हमारा ड्रॉप हो जा रहा है, यानी स्पेंड हो जा रहा है। जो बाकी बचेगा 1.8 वोल्टेज का, वही आपका ए और बी के बीच का पोटेंशियल होगा, और वही पोटेंशियल आपका 3 ओम के बीच भी हो जाएगा, क्योंकि 3 ओम देखिए ए और बी पॉइंट से लगा हुआ है। तो अब यहाँ पर हमारा प्रोसेस हो गया कि पहले हमको टोटल करंट निकालनी है, और टोटल करंट आप तभी निकाल सकते हैं जब पोटेंशियल अपॉन टोटल रेजिस्टेंस पता हो। तो पोटेंशियल तो टोटल पता है 1.8 वोल्ट, लेकिन पूरे सर्किट का नेट रेजिस्टेंस क्या है वो अभी हमको नहीं पता है। तो अब हम करेंगे कि नेट रेजिस्टेंस निकालेंगे। अब हमको नेट रेजिस्टेंस निकालना है, तो नेट रेजिस्टेंस के लिए देखें आप कौन-कौन से आपके रेजिस्टेंस सीरीज में, कौन-कौन से पैरेलल में, उसको चेक करेंगे। तो आप ये पाएँगे देखिए 8 ओम और 2 ओम आपस में पैरेलल में दिए हुए हैं, क्योंकि 2 ओम के भी 2 ओम का भी एक एंड 8 ओम के एक एंड से जुड़ा है और 2 ओम का दूसरा एंड भी 8 ओम के दूसरे एंड से जुड़ा है। तो आप कह सकते हो इस तरह से कि 8 ohm and 2 ohm in series, sorry in parallel. जब पैरेलल है तो 8 ओम और 12 ओम का नेट रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, one upon R dash is equal to one upon eight plus one upon two. अब इसको ऐड करना है तो वन अपॉन एट और एलसीएम सेम लेने के लिए वन बाई टू में ऊपर नीचे आपको फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ये हो गया आपका फाइव बाई एट, या ये कहें R dash is equal to हो गया एट अपॉन फाइव। तो आपका जो ये पोर्शन था एट और टू ओम का, ये तो सॉल्व हो गया, ये कितना बन गया आपका एट बाई फाइव बन गया। इसी तरह से आप देखेंगे कि ये जो आपका फोर ओम है और ये आपका सिक्स ओम है, ये भी आपस में पैरेलल है। सिक्स ओम का भी एक एंड आपके फोर ओम के एक एंड से मिल रहा है और सिक्स ओम का दूसरा एंड फोर ओम के दूसरे एंड से बी पॉइंट पर मिल रहा है। तो सिक्स और फोर भी आपके क्या हो गए, सिक्स और फोर भी पैरेलल हो गए। तो यहाँ पर six and four ohm are in parallel, तो इनका नेट रेजिस्टेंस क्या हो गया, सपोज आर डबल डैश कहते हैं इसको, one by six plus one by four, और यहाँ एलसीएम आप ट्वेल्व लेंगे तो सिक्स टू जा ट्वेल्व और फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो ये आपका आ गया फाइव बाई ट्वेल्व, यानी आर डबल डैश हो गया आपका ट्वेल्व बाई फाइव। तो आपके ये दो पोर्शन तो सॉल्व हो गए, एक आपका ये पोर्शन और एक आपका ये पोर्शन। फिर आप देखेंगे कि ये पूरा सेगमेंट और ये पूरा सेगमेंट ये आपस में सीरीज कॉम्बिनेशन में, क्योंकि ये दो साल हो गए आपके एट और टू, वो बन गए एट बाई फाइव, और फोर और सिक्स साल हो गए वो आपके बन गए ट्वेल्व और फाइव। फिर दोनों का आपका केवल एक पॉइंट जुड़ रहा है और दूसरे पॉइंट आपके आइदर साइड ए और बी पे हैं। तो इस तरह से इसका यदि हम नया पिक्चर बनाएं और आप देखें उसको तो इस तरह से बनेगा। तो पहले हम इसको रब कर देते हैं। अब हम इसका नया फिगर बनाएं दोबारा से, तो पॉइंट ए से पॉइंट ए से एक तो थ्री ओम का चला गया था जो ऊपर है, और वो बी पॉइंट पर आपका मिला जाके। फिर आपका एट और टू जो था उनका नेट रेजिस्टेंस आपका बन गया एट बाई फाइव, और फिर आपका दूसरा जो सिक्स और फोर का था वो नेट रेजिस्टेंस बन गया आपका ट्वेल्व बाई फाइव, और पैरेलल में आपका लगा हुआ था सिक्स ओम का इस तरह से। तो ये आपका सर्किट बन गया, और ये आपने यहाँ पर बैटरी से कनेक्ट करके रखा हुआ है, और जहाँ पर एक रेजिस्टेंस और है जो कि आपका टू बाई थ्री ओम का, जबकि वोल्टेज आपका है वन पॉइंट एट वोल्ट। अब वापस अपने रेजिस्टेंसेस को देखें तो ये आपका थ्री ओम है, ये आपका eight by five, twelve by five और सिक्स। तो एट बाई फाइव और ट्वेल्व बाई फाइव क्या है आपके सीरीज कॉम्बिनेशन में, तो ये सिंपली ऐड हो जाएंगे। तो इनको हम फिर से नीचे पोर्शन को रब करके हम इसको करते हैं। अब आप देखिए एट बाई फाइव और ट्वेल्व बाई फाइव क्या हो गया, सीरीज में हो गए। तो आप लिख सकते हैं कि eight by five and twelve by five are in series combination. तो जब सीरीज कॉम्बिनेशन है तो इनका नेट रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, तो सिंपली आप ऐड कर देंगे eight by five plus twelve by five, it means twenty by five and that would equal to four ohm. तो यानी ये रेजिस्टेंस तो आपका फोर ओम हो गया, यानी एट बाई फाइव और ट्वेल्व बाई फाइव को रिप्लेस करके आप क्या लगा सकते हो, फोर ओम लगा सकते हो। तो हम इसको रब कर देते हैं और इसकी जगह पर eight ohm, eight by five और ट्वेल्व बाई फाइव की जगह पर हम फोर ओम लगा देते हैं। तो इस तरह से हमने एट बाई फाइव और ट्वेल्व बाई फाइव की जगह पर लगा दिया फोर ओम। अब आप पाएंगे कि ये थ्री ओम, ये फोर ओम और ये सिक्स ओम आपका पैरेलल कॉम्बिनेशन में है, क्योंकि तीनों ही आपके रेजिस्टेंसेस के एक एंड एक तरफ जुड़ा है और दूसरा एंड आपका दूसरे तरफ जुड़ा है। तो हम कह सकते हैं अब कि now three ohm, four ohm and six ohm are in parallel combination. तो फाइनली नेट रेजिस्टेंस इसका कितना आ गया, one upon R is equal to one upon three plus one upon four plus one by six. अब आप एलसीएम ले लें तो एलसीएम ट्वेल्व होगा, तो थ्री फोर जा ट्वेल्व, फोर थ्री जा ट्वेल्व, सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो four three seven plus two nine by twelve या थ्री थ्री जा नाइन और थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री बाई फोर। तो one upon R is equal to क्या आ गया? फोर बाई थ्री। यानी ये जो पूरा आपका सर्किट था, ये कितना बन गया आपका? फोर बाई थ्री बन गया। और इस फोर बाई थ्री के साथ में देखेंगे तो ये रेजिस्टेंस आपका सीरीज़ कॉम्बिनेशन में है। तो आप लिख सकते हैं कि नाउ फोर बाई थ्री जो नेट रेजिस्टेंस आपके एक्सटर्नल सर्किट का आया है, वो आपके बैटरी के जो इंटरनल रेजिस्टेंस है उसके सीरीज़ में, क्योंकि जो करंट इसमें जाएगी, वो करंट आपके उस पूरे इंटायर सर्किट में जाएगी और वही करंट वापस आते समय आपके इंटरनल रेजिस्टेंस में जाएगी। तो इसका मतलब इंटरनल रेजिस्टेंस बाकी पूरे सर्किट के साथ में सीरीज़ कॉम्बिनेशन में है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि नाउ फोर बाई थ्री जो नेट रेजिस्टेंस आया आपके एक्सटर्नल सर्किट का, वो और आपका जो इंटरनल रेजिस्टेंस है आपके बैटरी का टू बाई थ्री ओम के उसके सीरीज़ में है। तो आर इन सीरीज़ कॉम्बिनेशन. तो नेट रेजिस्टेंस अब कितना हो जाएगा? आर नेट तो सिंपली सीरीज़ में है तो four by three plus two by three R one plus R two की तरह से ऐड हो जाएँगे तो सिक्स बाई थ्री यानी आपका टू ओम नेट रेजिस्टेंस आपका आ गया पूरे सर्किट का। अब हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से टोटल करंट निकाल सकते हैं। तो करंट कैसे निकालेंगे? ये टू ओम हो गया तो current I is equal to हो गया टोटल पोटेंशियल और टोटल रेजिस्टेंस। तो टोटल पोटेंशियल कितना है? 1.8 है और टोटल रेजिस्टेंस कितना है आपका? टू ओम। तो ये कितना आ जाएगा? 0.9 एम्पियर। ये आपका टोटल करंट जो यहाँ से पास होगी, जो आपका एक्सटर्नल सर्किट में जाएगी और वही आपके इंटरनल रेजिस्टेंस में जाएगी, कितनी? 0.9 एम्पियर। तो करंट हमको निकाल ली। हालाँकि करंट नहीं पूछी गई थी, लेकिन करंट निकालना हमें इसलिए जरूरी था क्योंकि हम थ्री ओम के अक्रॉस हमको वोल्टेज चाहिए और थ्री ओम के अक्रॉस वोल्टेज तभी निकाल पाएँगे जब हम इस इंटरनल रेजिस्टेंस में कितना वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है वो यदि माइनस कर दें नेट वोल्टेज में से, तो बचा हुआ पूरा का पूरा वोल्टेज ए और बी के अक्रॉस पे लग जाएगा। और three ohm, four ohm, six ohm सब पैरेलल हैं, तो थ्री ओम पर भी वही पोटेंशियल होगा जो कि यहाँ का रिमेनिंग होगा 1.8 से, जो आपके इंटरनल रेजिस्टेंस बैटरी वाला स्पेंड हो जाता है उसको छोड़ करके, क्योंकि पैरेलल कॉम्बिनेशन में जो बैटरी होती है वो वही पोटेंशियल आपके सर्किट के अक्रॉस भी लगाती है जो बैटरी के अक्रॉस होता है। तो बैटरी अक्रॉस वैसे तो 1.8 है, लेकिन इंटरनल रेजिस्टेंस की वजह से कुछ ना कुछ पोटेंशियल रेजिस्टेंस इंटरनल में ही खर्च हो जाएगा, तो बैटरी का जो रिमेनिंग पोटेंशियल होगा वही आपके एक्सटर्नल सर्किट में अप्लाई होगा। तो अब करंट हमारी 0.9 एम्पियर हो गई। अब हम नीचे के पोर्शन को रब करते हैं और फिर देखते हैं कि कितना पोटेंशियल आपके इंटरनल रेजिस्टेंस में स्पेंड हो रहा है, रिमेनिंग पोटेंशियल आपका अक्रॉस द सर्किट अप्लाई हो जाएगा। तो पहले इसको रब कर लें। ओके, तो अब आई हमने निकाल लिया, तो potential drop across the internal resistance, तो इसको हम निकाल लें potential drop at R तो वो क्या हो जाएगा? V is equal to I R होता है। तो आई तो आपका 0.9 एम्पियर आ गया है और रेजिस्टेंस कितना है आपका? टू बाई थ्री ओम। तो इसको आप सॉल्व करेंगे तो 0.6 वोल्ट आ जाएगा। तो इस तरीके से आपने वोल्टेज जो यहाँ पर ड्रॉप हो रहा है उसको निकाल लिया, that is 0.6 volt. तो रिमेनिंग वोल्टेज कितना हो जाएगा? So remaining voltage, remaining voltage at battery that would be 1.8 minus 0.6, तो 1.2 वोल्ट आपका बैटरी के क्रॉस रिमेनिंग बचेगा, क्योंकि इंटरनल रेजिस्टेंस में 0.6 वोल्ट स्पेंड हो गया। यही वोल्टेज आपका ए और बी के बीच में भी होगा, क्योंकि ये आपका पूरा का पूरा आपका सर्किट आपके बैटरी के पैरेलल कॉम्बिनेशन में है। तो सो वोल्टेज एट 3 ओम भी कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा 1.2 वोल्ट। तो करंट कितना हो जाएगा आपका 3 ओम के cross, I is equal to V by R, तो 1.2 अपॉन 3, तो that would be 0.4 ampere. तो ये आपका आंसर आ गया कि थर्ड ओम के अक्रॉस जो करंट होगी वो 0.4 एम्पियर करंट होगी। तो ये हमने कैलकुलेट द करंट आपका निकाल लिया। नेक्स्ट पार्ट कितना है, power dissipated in the entire given circuit. तो power is equal to P is equal to क्या होता है, पी इज इक्वल टू होता है I square R, P is equal to होता है V square by R, P is equal to होता है, अ, वी आई। कोई भी फॉर्मूला आप लगा सकते हैं पावर डिसिपेटेड को निकालने के लिए, क्योंकि आपको आई भी पता है, नेट are भी पता है, तो किसी भी फॉर्मूले से आप निकालें तो पावर इज इक्वल टू हो जाएगा। सपोज वी आई यूज करें तो वी तो आपका कितना है 1.8 वोल्ट और आई कितना है 0.9। तो इसको आप सिंप्लीफाई कर लें तो आपका नेट पावर निकल आएगा। तो इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो नाइन एट जा आपका हो जाएगा 72, तो 2 कैरी हो गया, और नाइन वन जा नाइन और सेवन सिक्सटीन, तो ये आपका हो जाएगा one two, one point six two watt. इस तरह से आप इसको लिख सकते हैं। तो पावर जो, अ, यहाँ पर डिसिपेट हुआ अक्रॉस द सर्किट वो 1.62 वाट हो गया। तो यहाँ पर किसी भी फॉर्मूले का यूज़ कर सकते हैं, वी आई का, वी स्क्वायर बाई आर का, आई स्क्वायर आर का। बस ध्यान रखना जो आर लेंगे वो पूरे सर्किट का लेंगे जो कि आपका 2 ओम आया था। ठीक है, तो इस तरह से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है आपका, calculate the steady state current through two ohm resistor. अब टू ओम रेजिस्टर के अक्रॉस हमें करंट निकालनी है। In the given circuit the internal resistance of the battery is negligible and C is two microfarad. यहाँ एक कैपेसिटेंस भी लगा है और इस कैपेसिटेंस की कैपेसिटी भी दे रखी है और बैटरी का जो इंटरनल रेजिस्टेंस है उसको नेग्लिजिबल कहा गया है और पूछा गया है टू ओम के अक्रॉस करंट निकालिए। तो फिर से वहीं पर कि टू ओम के अक्रॉस यदि आपको करंट निकालनी है तो आपको ए और बी के अक्रॉस पोटेंशियल आपको पता हो तो we upon are कर देंगे तो आपको करंट निकल आएगी। और ए और बी के अक्रॉस देखिए पोटेंशियल वही होगा क्योंकि ये पैरेलल आपके बैटरी के टर्मिनल से जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर भी वही चीज़ है, जो बैटरी के अक्रॉस पोटेंशियल होगा वही आपके पैरेलल कॉम्बिनेशन में टोटल होता है पोटेंशियल। लेकिन दिक्कत यहाँ भी ये है कि फिर से एक रेजिस्टेंस यहाँ पर बीच में लग रहा है, तो जब यहाँ पर आएँगे और यहाँ पर आएँगे तो पोटेंशियल डिफरेंस आपका चेंज हो जाएगा। ये आपका फोर वोल्टेज नहीं रहेगा। क्यों नहीं रहेगा? क्योंकि कुछ वोल्टेज आपका यहाँ पर ड्रॉप हो जाएगा। तो फोर वोल्ट में जितना वोल्टेज यहाँ ड्रॉप हो जाएगा बाकी बचा हुआ वोल्टेज ही आपको इन दो पॉइंट्स के बीच मिलेगा और इन दो पॉइंट्स के बीच जो वोल्टेज होगा वही आपका ए और बी के अक्रॉस होगा, क्योंकि ये ए से डायरेक्ट जुड़ा हुआ है। इस तरह से आपका जो, जो पोटेंशियल यहाँ और यहाँ होगा इन दो पॉइंट्स का सपोज कोई नाम दे दें इनको। पहली बात तो आप ये समझ सकते हैं कि ये जो कंडक्टर वायर है, ये कंडक्टर वायर सीधा यहाँ पर आ रहा है बिना बीच में कोई रेजिस्टेंस के होते हुए। तो इसका मतलब हो गया चाहे ए पॉइंट हो, चाहे ये पॉइंट हो, चाहे ये पॉइंट हो, सब एक ही जगह पर हैं। ठीक है, तो इस तरह से आपके ये तीनों पॉइंट एक्चुअली में एक ही जगह पर हैं। तो जो पोटेंशियल यहाँ पर है वही पोटेंशियल यहाँ है और वही पोटेंशियल यहाँ है। ऐसे इधर की बात करें, ये पॉइंट, ये पॉइंट और ये पॉइंट सब एक ही कंडक्टर वायर है, बिना इसमें कोई रेजिस्टेंस पास हुए। तो इसका मतलब इस सारे पॉइंट जो हैं, चाहे जहाँ पर कोई पॉइंट लेंगे, ये सब पॉइंट एक ही पोटेंशियल पे होंगे। तो इस तरफ का सपोज फोर वोल्ट आपने ले लिया तो इधर का तो जीरो होता है, लेकिन यहाँ पर आपको कुछ पोटेंशियल डिफरेंस कंज्यूम होगा, तो यहाँ पर जो रिमेनिंग वोल्टेज आएगा कुछ अलग आएगा। तो इसलिए वोल्टेज डिफरेंस यहाँ पर अलग हो जाएगा इन दो पॉइंट्स के बीच में। तो वो यदि निकालना चाहेंगे तो पहले हमें क्या करना पड़ेगा, टोटल करंट निकालनी पड़ेगी। और जब टोटल करंट निकाल लेंगे आई, तो अगेन यहाँ पर कितना वोल्टेज हमारा ड्रॉप हो जा रहा है, कितना कंज्यूम हो जा रहा है, तो जो रिमेनिंग वोल्टेज होगा आपका वही इन दो पॉइंट्स के बीच में लगेगा और वही पोटेंशियल आपका ए और बी के क्रॉस होगा और वही पोटेंशियल आपका टू ओम पे होगा, क्योंकि ये सब आपके पैरेलल कॉम्बिनेशन में है, और वही पोटेंशियल आपका फोर ओम के क्रॉस भी होगा। ठीक है, अब बात आ रही है कैपेसिटर यहाँ पर लगा दिया गया, इस कैपेसिटर का क्या पर्पस है। कैपेसिटर क्या होता है, जब आप शुरू शुरू में कैपेसिटर को लगाएँगे तो शुरू में करंट फ्लो होगी, कुछ करंट यहाँ पर जाएगी, कुछ करंट यहाँ पर जाएगी।
For a very infinitesimally small time के लिए, बहुत थोड़े समय के लिए, जो हम आगे एसी सर्किट में पढ़ेंगे क्या टाइम होता है आरसी सर्किट में, तो कुछ टाइम के लिए यहाँ पर करंट जाएगी और ये करंट एक बार पॉजिटिव चार्ज आपका इस तरह से हो गया और कैपेसिटर के अक्रॉस जब पोटेंशियल इक्वल हो जाता है बैटरी के, जो इस पॉइंट के अक्रॉस जो पोटेंशियल होगा उसके जैसे ही इक्वल हो जाएगा, इस वाले वायर में करंट फ्लो होना बंद हो जाएगी और जैसे ही इस वायर में करंट फ्लो होना बंद हो जाएगी उसी को हम कहेंगे स्टेडी स्टेट, क्योंकि तब करंट स्टेडी हो जाएगी और आपके ऊपर वाले सर्किट्स में होते हुए, आपके बैटरी से होते हुए पास होती रहेगी और बीच वाले सेगमेंट में यानी इस वाले वायर में कोई करंट नहीं जाएगी आफ्टर सम टाइम। तो जिस पार्ट में करंट नहीं जाती उस पार्ट को सर्किट में कोई यूज नहीं होता, वो बेकार हो जाता है। तो आप इसको अब इग्नोर कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर कैपेसिटर लगा है, इसका मतलब इस सर्किट में करंट नहीं जाने वाली, तो आपका ये जो सर्किट का पार्ट है वो बिल्कुल यूजलेस है। तो अब आप देखिए अब क्या हो गया, अब केवल टू ओम का रेजिस्टेंस है, थ्री ओम का रेजिस्टेंस है जो आपस में पैरेलल है, और ये पूरा का पूरा जो सेगमेंट है वो आपके टू ओम के साथ में सीरीज में है, क्योंकि जो करंट यहाँ जाएगी इस पैरेलल कॉम्बिनेशन से उतनी करंट निकलेगी और वही आपकी टू ओम में वापस जाएगी। तो जब करंट सेम होती है जिन पार्ट्स में तो वो पार्ट सीरीज कॉम्बिनेशन में माने जाते हैं। तो इस तरह से आपका जो आ, ये सेगमेंट हो गया टू ओम का और आपका ये 2.8 ओम का, ये आपका सीरीज में हो गया। तो अब बात हमारी ये है कि हमको आप यहाँ पर नेट रेजिस्टेंस निकालना है क्योंकि करंट निकालनी टोटल। टोटल करंट क्यों निकालनी है? क्योंकि हमको यहाँ पर पोटेंशियल ड्रॉप निकालना है और टोटल करंट के लिए पहले टोटल रेजिस्टेंस चाहिए, तो टोटल रेजिस्टेंस पहले हमें निकालना पड़ेगा। तो टोटल रेजिस्टेंस में क्या है, जो टू ओम है और वो थ्री ओम है, ये कैसे हैं, ये आपके पैरेलल कॉम्बिनेशन में। तो इन दोनों का, इन दोनों का नेट रेजिस्टेंस क्या हो गया, one upon R dash is equal to one upon two plus one upon three. तो इसको एलसीएम लेंगे आप तो ये सिक्स होगा, ये थ्री, ये प्लस टू, तो one upon R dash is equal to five by six या R dash is equal to six by five, यानी इस पोर्शन का जो रेजिस्टेंस है वो सिक्स बाई फाइव आ गया। अब ये सिक्स बाई फाइव रेजिस्टेंस जो इस पोर्शन का आया ये इस 2.8 के साथ सीरीज में है, तो टोटल रेजिस्टेंस सर्किट का क्या हो गया, six by five, six by five और 2.8 सीरीज में है, तो इनको डायरेक्टली आप ऐड कर सकते हो। तो सिक्स बाई फाइव का मतलब तो वन पॉइंट टू हुआ, ये 2.8 हो गया, तो रेजिस्टेंस कितना आ गया, टोटल सर्किट का आ गया फोर ओम का, इग्नोरिंग दिस पार्ट, क्योंकि इस पार्ट का कोई मतलब यहाँ पर नहीं है, इसमें कोई करंट फ्लो नहीं कर रही कैपेसिटर की वजह से, तो इसका कोई यूज नहीं है। तो नेट रेजिस्टेंस आ गया फोर ओम, तो नेट करंट कितनी फ्लो होगी, that would be V upon R, same पिछले क्वेश्चन की तरह। तो नेट वोल्टेज तो फोर है, रेजिस्टेंस भी फोर आया, तो करंट कितनी फ्लो हो रही है, वन एम्पियर करंट फ्लो हो रही है।
यानी यहाँ से जो करंट निकल रही है, जो यहाँ पर जा रही है, इन दोनों में डिस्ट्रीब्यूट हो जा रही है हुई कुछ, फिर वापस जा रही है, फिर यहाँ आ रही है, फिर वही करंट आपकी 2.8 में जा रही है और फिर वही करंट फोर वन एम्पियर की निगेटिव टर्मिनल में इंटर कर जा रही है। तो जब वन एम्पियर करंट यह 2.8 के अक्रॉस जाएगी तो कुछ पोटेंशियल यहाँ पर स्पेंड हो जाएगा। सो पोटेंशियल अक्रॉस 2.8 ओम। तो इस तरह से 2.8 वोल्टेज यानी वोल्टेज, वोल्टेज ड्रॉप अक्रॉस 2.8 ओम, ये कितना हो जाएगा, V is equal to I R फॉर्मूले से, I तो 1 एम्पियर है और R 2.8 ओम है, तो ये हो गया आपका 2.8 वोल्ट। तो 2.8 वोल्ट तो यहीं पर ड्रॉप हो गया। टोटल इसका कितना था, 4 वोल्ट। तो इस, इन दोनों एजेस पे कितना पोटेंशियल रिमेनिंग बचा, सो पोटेंशियल अक्रॉस इस पॉइंट का मतलब ए पॉइंट और बी पॉइंट है, क्योंकि ए पॉइंट यहाँ पर ऐसे जुड़ा हुआ है तो इन सारे पॉइंट्स पर पोटेंशियल सेम होगा। इसी तरह बी पॉइंट यहाँ पर जुड़ा हुआ है तो बी पॉइंट पर भी सारा पोटेंशियल सेम होगा। तो अक्रॉस कितना हो जाएगा, across A B, across A B हो जाएगा आपका 4 टोटल वोल्टेज था और 2.8 यहाँ पर स्पेंड हो गया, तो आपका रिमेनिंग आया, अ, 1.2 वोल्ट। ठीक है, तो इस तरह से आपका ये जो सर्किट है ए और बी, उसके अक्रॉस जो वोल्टेज आ गया 1.2 वोल्ट आ गया। अब हम यहाँ पर, अ, करंट निकाल सकते हैं क्योंकि 2 ओम रेजिस्टेंस है और वोल्टेज इनके बीच में कितना आ रहा है, वोल्टेज इनके बीच में पैरेलल कॉम्बिनेशन में आ रहा है 1.2 वोल्ट। तो इसको ज़रा रब कर लें, तो इसको रब कर देंगे इस तरह से, फिगर कंजेस्टेड हो गया था। तो अब यहाँ पर आप पाएँगे कि ए और बी के अक्रॉस जो वोल्टेज बच रहा है वो कितना बच रहा है, वो बच रहा है 1.2 वोल्ट। अब 2 ओम और 3 ओम पैरेलल हैं तो जो पोटेंशियल 2 ओम पे होगा वही पोटेंशियल 3 ओम पर होगा। तो अब आप करंट निकाल सकते हैं। सो करंट, करंट इन 2 ओम, तो that is I is equal to V by R. तो वी तो हो गया 1.2 वोल्ट, आर आपका 2 ओम है, तो ये आपका हो गया 0.6 ओम। आप 3 ओम के क्रॉस भी निकाल सकते हैं यदि आप निकालना चाहें, क्वेश्चन तो नहीं पूछा है। तो that is again V by R, तो वी तो आपका 1.2 है और आर आपका 3 है, तो ये आ जाएगा 0.4, सॉरी ये एम्पियर आएगा, करंट आएगा, तो 0.4 एम्पियर। तो 0.6 एम्पियर जा रही है आपकी टू ओम में और 0.4 जा रही है थ्री ओम में। देखिए टोटल कितनी आ रही थी, टोटल आपकी करंट आ रही थी वन एम्पियर। तो यहाँ से वन एम्पियर करंट आई जो पॉइंट सिक्स ऊपर चली गई और रिमेनिंग कितनी बची, पॉइंट फोर, पॉइंट फोर नीचे चली गई। तो इस तरह से हमारे टू ओम में आंसर भी सही हमने कैलकुलेट कर लिया यहाँ से कि टोटल करंट आई थी पॉइंट सिक्स ऊपर जा रही है, वो पॉइंट फोर नीचे जा रही है, और point six point four one होता है। तो इस तरह से एक तरह से वेरिफिकेशन भी आपके हो गया आपके आंसर का। तो हमने यहाँ पर टू ओम रजिस्टर में करंट कितनी है वो यहाँ पर निकाल ली। तो इस तरह से कुछ क्वेश्चन हम लोगों ने यहाँ पर सॉल्व किए हैं। तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट टाइम पर फिर मिलेंगे और नेक्स्ट चैप्टर को स्टार्ट करेंगे। तो तब तक के लिए take care and bye bye.